हेलो फ्रेंड्स, और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ट्रेन नंबर 12219 मुंबई लोकमान्य तिलक टर्मिनल से secunderabad जंक्शन के दरमियान में चलने वाली एसी duronto express के बारे में। फर्स्ट इनॉग्रेशन की अगर बात की जाए इस ट्रेन में तो 23 फरवरी 2011 को इस ट्रेन को फर्स्ट टाइम चलाया गया था मुंबई लोकमान्य तिलक टर्मिनल से secunderabad रेलवे स्टेशन के दरमियान में। ट्रेन टाइप की अगर बात की जाए तो ये दुरंतो टाइप की ट्रेन है और रेक जोन की बात की जाए तो साउथ सेंट्रल रेलवे जोन इस ट्रेन को ऑपरेट करता है। डिपार्चर की अगर बात की जाए इस ट्रेन की तो ये ट्रेन रात में ग्यारह बजकर पांच मिनट को रवाना होती है मुंबई लोकमान्य तिलक टर्मिनस रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर दो या तीन से, और एक रात चलने के बाद दूसरे दिन सुबह में ग्यारह बजकर दस मिनट को पहुंच जाती है secunderabad जंक्शन रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर तीन या चार में। ट्रैवलिंग टाइम की अगर बात की जाए इस ट्रेन में लोकमान्य तिलक टर्मिनल से secunderabad जंक्शन रेलवे स्टेशन के दरमियान में बारह घंटे पांच मिनट का समय लगाती है ये ट्रेन। इस दरमियान में इस ट्रेन के तीन स्टॉप होते हैं और टोटल डिस्टेंस सात सौ उनसत्तर किलोमीटर का सफर तय करती है। और स्पीड की अगर बात की जाए तो चौसठ किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलती है और मैक्स परमिसेबल स्पीड की बात की जाए तो एक सौ तीस किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ये ट्रेन चलती है। पेंट्री और कैटरिंग की बात की जाए तो पेंट्री कार इस ट्रेन में लगा हुआ रहता है। ऑन बोर्ड कैटरिंग की भी सुविधा आप लोगों को इस ट्रेन में देखने के लिए मिल जाती है। ई कैटरिंग की फैसिलिटी आप लोगों को इस ट्रेन में देखने के लिए नहीं मिलने वाली है। रेक की अगर बात की जाए इस ट्रेन में तो एल एच बी रेक के कोच लगे रहते हैं और कोच कंपोजिशन की बात की जाए इस ट्रेन में तो ई ओ जी का एक, एस एल आर का एक, एसी फर्स्ट क्लास का एक, एसी टू टायर के चार, एसी थ्री टायर के नौ और पेंट्री कार्ड का एक कोच लगा रहता है। टोटल इस ट्रेन में सत्रह कोच लगे रहते हैं। टिकट प्राइस की अगर बात की जाए इस ट्रेन में तो फर्स्ट क्लास में आप लोगों को तीन हजार दो सौ अस्सी रुपए देने होंगे, एसी टू टायर में दो हजार छह सौ साठ रुपए देने होंगे, एसी थ्री टायर में एक हजार पांच सौ पैंसठ रुपए देने होंगे मुंबई लोकमान्य तिलक टर्मिनल से secunderabad जंक्शन रेलवे स्टेशन के दरमियान में। रेक शेयरिंग की अगर बात की जाए इस ट्रेन में तो ये ट्रेन अपने रेक किसी भी ट्रेन के साथ में शेयर नहीं करती है। लोकोमोटिव की अगर बात की जाए इस ट्रेन में लोकमान्य तिलक टर्मिनल से secunderabad जंक्शन रेलवे स्टेशन के दरमियान में लालगुड़ा का वेब सेवन और बी जेड ए का वेब सेवन इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव ट्रेन में लगाया जाता है। तो चलिए मालूम करते हैं इस ट्रेन के स्टॉप्स के बारे में। ये ट्रेन शाम में ग्यारह बजकर पांच मिनट को रवाना होती है लोकमान्य तिलक टर्मिनस रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर तीन से। इस ट्रेन का पहला स्टॉप होता है Poona junction railway station. Arrival time है दो बजे का, डिपार्चर टाइम है दो बजकर पांच मिनट का और पांच मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है और अब तक इस ट्रेन ने एक सौ बहत्तर किलोमीटर का सफर पूरा कर लिया है। इस ट्रेन का दूसरा स्टॉप होता है Solapur railway station. Arrival time है पांच बजकर सैंतालीस मिनट और डिपार्चर टाइम है पांच बजकर पचास मिनट और तीन मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है और अब तक इस ट्रेन ने चार सौ चौंतीस किलोमीटर का सफर पूरा कर लिया है। इस ट्रेन का तीसरा स्टॉप होता है Wadi junction railway station. Arrival time है आठ बजे का, डिपार्चर टाइम है आठ बजकर तीन मिनट का, तीन मिनट का इस ट्रेन का यहाँ पर ठहराव रहता है और अब तक इस ट्रेन ने पांच सौ चौरासी किलोमीटर का सफर पूरा कर लिया है। इस ट्रेन का लास्ट डेस्टिनेशन होता है secunderabad जंक्शन रेलवे स्टेशन। ये train secunderabad junction railway station के प्लेटफॉर्म नंबर तीन में पहुंच जाती है सुबह में ग्यारह बजकर दस मिनट को और अब तक इस ट्रेन ने सात सौ उनसत्तर किलोमीटर का सफर पूरा कर लिया है। ये थी आप लोगों के लिए train number one double two one nine Mumbai Lokmanya Tilak terminal से secunderabad जंक्शन के दरमियान में चलने वाली एसी duronto express के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल Junaid Vlogs को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें।
आपके लाइक और सब्सक्राइब करने से मुझे और मोटिवेशन मिलता है न्यू Videos बनाने का। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।